सभी गुरुवरों को मेरा प्रणाम और आप सबका स्वागत है एक बार फिर से guruvar classes में। और आज हम पढ़ेंगे CTET जुलाई दो हज़ार तेरह का जो प्रश्न पत्र है उसको। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि मैं बात करता हूँ मैथ के मैथ सेक्शन की, मतलब पैडागोजी सेक्शन हम नहीं पढ़ते हैं, केवल मैथ मैथ का जो अर्थमेटिक वाला पार्ट है उसे हम कवर करते हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं अपने पहले क्वेश्चन से। दो हज़ार तेरह में पहला क्वेश्चन क्या है, थर्टी फर्स्ट से। तो पहला क्वेश्चन है, किसी वर्ग का परिमाप चौबीस सेंटीमीटर, परिमाप दे दिया यानी कि फोर ए बराबर दे दिया हमें चौबीस सेंटीमीटर, ठीक है। आगे कहा है और किसी आयत की लंबाई आठ सेमी, कोई आयत है इसके अलावा, ये कोई वर्ग है और इसके अलावा एक और आयत है, उस आयत की लंबाई इन्होंने दी हुई है आठ सेमी, यानी कि एल बराबर आठ सेंटीमीटर दिया हुआ है। और यदि वर्ग और आयत के परिमाप बराबर हैं, अब देखो ये जो वर्ग है, वर्ग का परिमाप चौबीस सेंटीमीटर है और आयत का भी चौबीस है, यानी कि आयत के परिमाप का फॉर्मूला क्या होता है, two into L plus B बराबर भी चौबीस हो गया। ये हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है। और क्या कहा गया है, तो आयत का क्षेत्रफल है, आयत का हमसे क्षेत्रफल पूछा है, तो आयत का क्षेत्रफल निकालने के लिए हमें बी मालूम होना चाहिए, बी मालूम होना चाहिए। तो बी हम यहाँ से निकाल सकते हैं क्योंकि एल की वैल्यू हमारे पास है। तो टू एल की वैल्यू आठ लगाओ, प्लस में बी करो, बराबर में कर दो चौबीस, ठीक है। ये बी है, इसे सिक्स मत समझ लेना कोई। अब दो इधर मल्टीप्लाई में, इधर जाएगा डिवाइड में, तो हो जाएगा बारह, आठ प्लस बी। अब ये आठ प्लस में है, इधर जाएगा माइनस में, तो बारह में से आठ गए चार, यानी कि बी कितना आ गया आपका चार। अब आपसे पूछा है आयत का क्षेत्रफल, आयत का क्षेत्रफल क्या फॉर्मूला होता है अभी आयत के क्षेत्रफल का, लंबाई गुणा चौड़ाई। लंबाई कितनी है हमारी आठ, चौड़ाई कितनी है चार, तो आठ चौके बत्तीस सेंटीमीटर स्क्वायर या वर्ग सेमी, जो कि है हमारा ऑप्शन नंबर सी में। तो ये हो गया थर्टी वन। तो इसके बाद हम चलते हैं अपने जो अगला है थर्टी टू पे। तो थर्टी टू क्या दिया हुआ है भाई, चलो पढ़ लो। थर्टी टू में दिया हुआ है संख्या एक दो तीन चार पाँच में, एक दो तीन चार पाँच में तीन के स्थानीय मान तथा अंकित मान में अंतर है। तो तीन का स्थानीय मान भी तीन सौ, यहाँ पे निकालोगे तो अंकित मान वही होता है, तो तीन सौ में से तीन गए दो सौ सत्तानवे, अंतर ही पूछा है तो दो सौ सत्तानवे जो दिया हुआ है ऑप्शन नंबर सी में। ये हो गया थर्टी टू।
अब चलते हैं हम अपने थर्टी थ्री पे। ये क्या कह रहा है भाई, निम्न में से कौन सा सही नहीं है, निम्न में से कौन सा सही नहीं है। तो पहले मैं किलोग्राम को ग्राम में कन्वर्ट करवाया और कितने दिया है, छप्पन पॉइंट सात। किलोग्राम में एक हज़ार होते हैं तो एक हज़ार से इसमें गुणा करोगे आप। अब एक हज़ार से गुणा करोगे तो दशमलव तीन स्थान दाईं ओर जाएगा, तो पहला तो सात हो गया, दूसरा जीरो हो गया, तीसरा जीरो हो गया, आएगा कितना छप्पन हज़ार सात सौ, और दे रखा है छप्पन हज़ार सत्तर ग्राम। तो कौन सा सही नहीं है भाई, पहले ही वाला जो है वो सही नहीं है, यानी कि पहला वाला ही इसका आंसर होगा, क्योंकि दूसरा देखोगे एक घन के छह फलक होते हैं, सही बात है। एक मिलीमीटर बराबर जीरो पॉइंट वन सेंटीमीटर होता है, ये तो हम पिछले कई बार आ चुका है, पिछले कई प्रीवियस ईयर में आ चुका है। और zero point one zero zero point one के समान है, बिल्कुल सही बात है, पॉइंट के बाद जीरो से कोई फर्क नहीं पड़ता, तो इसका पहला ही ए वाला हमारा आंसर हो जाएगा, जो हमारा तैंतीस है उसका। चलिए अब चलते हैं थर्टी फोर पे, थर्टी फोर देख लेते हैं क्या है। तो ये थर्टी फोर हमारा दिया हुआ है, नदी में एक नाव की चाल बीस किलोमीटर प्रति घंटा है। नाव की चाल यानी कि स्पीड, ठीक है, नाव मैंने लिख दिया एन से, ठीक है, एस एन बराबर दे रखी है हमें बीस किलोमीटर प्रति घंटा, यानी कि अगर वो एक घंटे चलेगी तो वो बीस किलोमीटर की दूरी तय कर लेगी, ये मतलब हुआ इसका। और एक दूसरी नाव की चाल तेईस किलोमीटर प्रति घंटा है। अब दूसरी नाव को मैंने मान लिया, इसे एस एन वन लिख लिया, इसे एस एन टू लिख लिया। दूसरी नाव की चाल कितनी दी हुई है, वो दी हुई है तेईस किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है साहब। दो नावों की चाल दे दी, यानी कि एक घंटे में तेईस जाएगी, एक घंटे में बीस जाएगी। ये दो नावें एक ही दिशा में एक स्थान से एक समय पर चलती हैं। साढ़े तीन घंटे पश्चात उनके बीच की दूरी कितनी, बीच उनके बीच की दूरी है। अब देखो अगर दोनों एक घंटे चलेंगी तो बीच की दूरी कितनी, दोनों के बीच की दूरी कितनी रह जाएगी, तीन तीन किलोमीटर, क्योंकि पहली वाली जो जाएगी, मान लो एक घंटे का मैं यहाँ पे ग्राफ बना रहा हूँ बिल्कुल देसी तरीके से, चलो कोई फॉर्मूला लगाने की जरूरत नहीं, कुछ नहीं। तो एक घंटे में ये तो जाएगी बीस किलोमीटर, दूसरी वाली जाएगी एक घंटे में तेईस किलोमीटर, यानी कि अगर ये यहाँ पे पहुंच जाएगी तो इससे तीन किलोमीटर आगे पहुंच जाएगी अगली वाली, समझ रहे हो। अब अगले एक घंटे और चलेगी तो ये बीस और चलेगी, और ये अगले एक घंटे और चलेगी, ये कितनी चलेगी, तेईस, ठीक है। तो अगर मैं इसकी बात करूं तो ये बीस दूनी चालीस चल गई, कितने कितनी देर में, दो घंटे में, और ये कितनी चल गई, तेईस दूनी छियालीस, ठीक है। अब एक घंटा और ले लेते हैं, तो एक घंटा अगर मैं और लेता हूँ तो एक घंटे में ये बीस और चल जाएगी और ये तेईस और चल जाएगी, ठीक है। अब देखो बीस, बीस दूनी चालीस, बीस तिया साठ, तो पहली वाली तो तीन घंटे में चल गई साठ किलोमीटर, दूसरी वाली कितनी चल जाएगी तेईस, तेईस दूनी छियालीस, छियालीस और तेईस उनहत्तर, तो ये चल जाएगी उनहत्तर किलोमीटर। लेकिन लेकिन अब क्या हमें बताना है, तो ये तो होगी तीन घंटे की बात, अब आधे घंटे में कितनी जाएगी। देखो भाई एक घंटे में कोई चीज़ बीस किलोमीटर जा रही है तो आधे घंटे में कितनी जाएगी, दस किलोमीटर जाएगी, ठीक है। कोई एक घंटे में कोई चीज़ तेईस किलोमीटर जा रही है तो आधे घंटे में कितनी जाएगी, तेईस का आधा, तेईस का आधा कितना हुआ, तेईस का आधा हुआ साढ़े ग्यारह, कितना हुआ साढ़े ग्यारह, तो साढ़े ग्यारह किलोमीटर ये जाएगी, यानी कि कितनी एक पॉइंट पाँच और अधिक जाएगी आधे घंटे में ये वाली इससे। तो उनहत्तर यानी कि नौ तो यहाँ पे अधिक हो गई और एक पॉइंट पाँच ये अधिक हो गई, तो आपका हो गया दस पॉइंट पाँच, यानी कि साढ़े दस किलोमीटर ये इससे अधिक चली जाएगी, दस पॉइंट पाँच, जो कि हमारा ऑप्शन है बी में, ऑप्शन बी में हमारा दे रखा है इस क्वेश्चन को। ये तो हो गया हमारा सीधा सीधा तरीका, अगर आपको कोई फॉर्मूला मालूम भी नहीं है तब। अगर आपको फॉर्मूला मालूम है तो आप कैसे निकालोगे जरा वो देख लो। फॉर्मूला आप जानते हो, चाल बराबर दूरी बटे समय होता है, चाल बराबर कितना होता है, दूरी बटे समय। अगर मैं पहली वाली जो हमारी है इसकी दूरी निकालता हूँ, डी एन वन निकालता हूँ, तो जैसे चाल बराबर यानी कि स्पीड बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम होता है, तो डिस्टेंस बराबर क्या हो जाएगा, स्पीड इंटू टाइम, ठीक है, टी को इधर ले गए, तो डी एन वन अगर मैं पहली जो हमारी नाव है उसकी साढ़े तीन घंटे में, साढ़े तीन घंटे में टाइम कितना दिया हुआ है, साढ़े तीन घंटे में। अब पहली वाली भी साढ़े तीन घंटे चली है और दूसरी वाली भी साढ़े तीन घंटे चली है, यानी कि दोनों साढ़े तीन तीन घंटे चली हैं। तो पहली वाली की अगर मैं दूरी निकालूं साढ़े तीन घंटे में कितनी दूरी तय करी, तो स्पीड कितनी है बीस गुणा दूरी, यानी दो तिया छः और एक सात बटे दो, यानी कि दो ढाई बीस, दस सत्ते सत्तर, यानी कि पहली वाली जो चली वो तो सत्तर चली गई। अब दूसरी वाली जो नाव चलेगी वो कितना चलेगी, वो चलेगी तेईस गुणा सात बटे दो, क्योंकि इसकी स्पीड कितनी है तेईस है और टाइम इसका भी वही है। तो इसको आपस में अगर तुम वो करोगे तो दो से अगर मैं तेईस को डिवाइड करूं तो दो से डिवाइड ना करके इसमें एक काम करो, दो है ना, नीचे ऊपर पाँच से गुणा कर लो, तो नीचे क्या होगा, नीचे बन जाएगा दस, और दस से डिवाइड करना आसान होता है, पॉइंट एक स्थान इधर कर देते हैं। अब तेईस सात और पाँच की गुणा कर लो तो, तो सात पंजे पैंतीस, ठीक है, और तेईस, इनकी गुणा कर लो आपस में, तो तीन पंजे पंद्रह का पाँच हासिल लगा एक, तीन तीन और एक दस, और पैंतीस दूनी हो गए सत्तर, पाँच जीरो सात और एक आठ, तो कितना आ गया आपका आठ सौ पाँच। ठीक है, अब यानी कि पॉइंट यहाँ पे है, अब दस हटाओगे तो अस्सी पॉइंट पाँच हो जाएगा। अब पहली जो नाव है वो तो सत्तर किलोमीटर चल गई, कहने का मतलब ये है, और दूसरी चल गई अस्सी पॉइंट पाँच। तो अगर हमें निकालना है कि पहली और दूसरी नाव के बीच की दूरी कितनी है, तो अस्सी पॉइंट पाँच में से घटा दोगे सत्तर तो बचेगा आपका दस पॉइंट पाँच। तो दोनों तरीके मैंने आपको बता दिए हैं, जो आपको अच्छा लगे वो आप कर सकते हो। देखो इसमें कैलकुलेशन ज़्यादा है और इसमें थोड़ा सा दिमाग का प्रयोग ज़्यादा है। तो थर्टी फोर हो गया हमारा। अब हम चलते हैं अपने थर्टी फाइव वाले पे। अब देखो थर्टी फाइव क्या है, थर्टी फाइव है भाई nine zero seven zero seven को नौ से भाग देने पर शेषफल बताना है। तो नौ ही कम नौ, या सीधे कर दो दस नमे नब्बे, यहाँ तो बचेगा जीरो, उतारोगे सात, लेकिन सात में जाएगी नहीं, तो आप दशमलव वो लगाओगे जीरो ना जाती का आप उतार लोगे जीरो। नौ सत्ते तिरसठ, क्योंकि नौ अट्ठे बहत्तर ज़्यादा हो जाएगा, फिर बचेगा सात, फिर आप सात उतार लोगे, अब सात उतारोगे तो फिर नौ अट्ठे बहत्तर, क्योंकि नौ नम इक्यासी ज़्यादा हो जाएगा, तो सात में से दो जाएगा, बचेगा पाँच, जो कि इसमें दे रखा है ऑप्शन नंबर बी में। तो यही हो गया इसका शेषफल जो कि हमसे पूछा है। तो भाग तो बहुत आसान होती है, मुश्किल से तीस सेकंड आपको लगेंगे भाग करने में अगर आपसे आती है तो। अब देख लेते हैं छत्तीसवां। एक ताज़ा मछली को सुखाने पर उसका भार एक बटे तीन रह जाता है। ऐसा क्वेश्चन एक पहले भी कर सक कर चुके हैं हम प्रीवियस ईयर में। एक यानी कि अगर कोई मछली तीन किलो की है, आ, गीली मछली, तो अगर उसे तुम सुखाओगे तो वो एक किलो की रह जाएगी। एक बटे तीन का मतलब यही तो हो गया। अब सुनीता पंद्रह सौ किलो ताज़ा मछली पच्चीस रुपये प्रति किलो के भाव से खरीद कर, पंद्रह सौ किलो उसने खरीदी, कितनी खरीदी? पंद्रह सौ किलो। कितने के भाव से खरीदी भाई? पच्चीस के भाव से। अगर मैं बात करूं तो उसने कितने रुपए खर्च कर दिए टोटल? टोटल रुपए तो हमने अब एक पंद्रह सौ पच्चीस के भाव से खरीदी, यानी कि पच्चीस रुपए की एक किलो, तो पंद्रह सौ कितने की होगी? पंद्रह सौ गुणा पच्चीस। एक आके नियम बहुत अच्छे से पढ़ा चुका हूँ मैं। तो अब इसको गुणा कर लो, गुणा कर लोगे पच्चीस पंजे पाँच पंजे पच्चीस का पाँच, पाँच दूनी दस और दो बारह, एक सौ पच्चीस हासिल लगे बारह, और पच्चीस एकम पच्चीस और बारह, पाँच दो सात और एक तीन, तो इतने रुपए की तो उसने मछली जो थी वो खरीदी पच्चीस के भाव से। फिर उसने क्या करा भाई, उन मछलियों को सुखा लिया उसने। सुखाने के बाद अस्सी रुपये प्रति किलो के भाव पर बेच देती है। अब इस उसने अस्सी रुपये प्रति किलो के भाव से बेच दी, लेकिन अब जो जब सूखी है मछली तो उनका भार भी तो कम होगा, ठीक है। भार कितना है, भार एक बटा तीन रह जाता है। अगर तीन है तो एक रह जाता है और एक है तो एक बटा तीन रह जाता है, ऐसा समझ लो इसे चाहे। यानी कि अगर पंद्रह सौ है तो कितना भार रह जाएगा, पंद्रह सौ बटे तीन गुणा। अब कितने के भाव से बेचेगा वो, अब इतना वजन रह गया उसके पास पंद्रह सौ बटे तीन। अब कितने के भाव से बे, बेच रहा है वो, मतलब बेच रही है जो भी है वो अस्सी के भाव से। तो तीन पंजे पंद्रह, पाँच सौ, और इसकी इससे गुणा करोगे तो पाँच अट्ठे चालीस, के आगे कितने जीरो, दो और एक तीन, यानी कि चालीस हज़ार की उसने बेच दी। खरीदी थी सैंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये की, तो उसे कितनी बचत हुई, उसे कितनी कमाई हुई, तो वही चालीस हज़ार में से आप घटा दोगे सैंतीस हज़ार पाँच सौ, तो जीरो बचेगा, जीरो बचेगा, पाँच बचेगा, यहाँ पे बचेगा आपका दो। तो पच्चीस सौ रुपये जो जो थे वो उसे बच जाएंगे, जो कि हमारे ऑप्शन नंबर में दे रखा है ए। तो पच्चीस सौ रुपये उसे बच जाते हैं। समझ में आ गया हो अच्छी बात है, नहीं आ गया हो तो एक बार रिपीट करके समझने की कोशिश करो, तब भी ना आए तब आप हमें कमेंट में बता सकते हो। हालांकि मुझे लगता है जितने लोग भी देखते हैं, पंद्रह बीस लोग, वो आ, उनके सब समझ में आ जाता है क्योंकि वो कमेंट ही नहीं करते हैं। और अगर डाउट होगा तो आप कमेंट करोगे, उसका समाधान भी करा जाएगा। अब देखो इससे अगला हमें दिया हुआ है सैंतीसवां क्वेश्चन। सैंतीसवें में क्या दिया हुआ है भाई, निम्न प्रतिरूप को देखिए, नौ माइनस एक भाग आठ बराबर वन, नाइन एट भाग नाइन एट माइनस टू भाग आठ बराबर एक दो यानी कि बारह। तो ये तो एक तरीके से रीजनिंग में हमारा क्वेश्चन चला जाएगा। देखो कैसे, नाइन माइनस वन भाग करेंगे आठ से बराबर आ जाएगा वन, ठीक है। नाइन एट को हमने भाग करा, मतलब माइनस करे दो, भाग करा आठ से तो हमारा आ जाएगा वन टू। इसी तरीके से वन टू थ्री, लेकिन भाग तो हम हर बार आठ से ही कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे हम एक एक अक्षर, अगर मैं nine eight seven minus three करूँगा, यानी कि अगर यहाँ पे दो अंक लिख रहे हैं तो दो माइनस कर रहे हैं, यहाँ पे तीन अंक लिख रहे हैं तो तीन माइनस कर रहे हैं, और यहाँ पे अगर नौ आठ सात छः माइनस चार, यहाँ पे मैं चार अंक लिख रहा हूँ तो चार माइनस कर रहा हूँ, और डिवाइड सब में एट से हो रहा है, और जितने अंक मैं यहाँ लिख रहा हूँ वहीं पे क्रम चल रहा है। जैसे वन चला, एक अंक था तो वन चला, दो थे तो वन टू चला, तीन थे तो वन टू थ्री चला, चार थे तो वन टू थ्री फोर चला। अब अगला हम देख लेते हैं हमसे क्या पूछा है, नौ आठ सात छः पाँच चार माइनस छः divide by eight. अब देखो कितने अंक है, दो दो चार दो छः, यानी कि एक दो तीन चार पाँच छः। समझ गए हो गई ये बात। तो इसका आंसर है एक दो तीन चार पाँच छः, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है। ठीक है, निम्न प्रतिरूप को देखिए, इसी प्रतिरूप के अनुसार हमारा ये आएगा बी वाला आंसर। समझ गए हो गए। तो छत्तीस हो गया हमारा। थोड़ा सा क्वेश्चन ये हमारा रीजनिंग में चला जाता है, मतलब गुणा भाग करने की जरूरत नहीं है, थोड़ा सा क्वेश्चन रीजनिंग में चला जाता है। देखते हैं अपना question number thirty seven. Thirty seven क्या है, एक बोतल में सात सौ पचास एम एल दूध भर जूस भरा जाता है और ऐसी छह बोतलों को एक कार्टन में पैक कर दिया जाता है। अब देखो एक बोतल में सात सौ पचास एम एल भरा जाता है, अब ऐसी छह बोतल, तो छह बोतल में कितना हो गया, छह गुणा सात सौ पचास एम एल। ठीक है, अब इन छह बोतलों का क्या होता है, एक कार्टन बनता है, एक कार्टन बनता है। तो अगर मैं उस कार्टन की बात करूं तो उसमें कितने एम एल दूध हो गया, तो छः जीरो जीरो, छः पंजे तीस का जीरो हासिल लगे तीन, छः सत्ते बयालीस और तीन पैंतालीस, यानी कि पैंतालीस सौ एम एल का वो एक कार्टन हो जाता है हमारा। आगे क्या कह रहा है, चार सौ पचास लीटर जूस के लिए आवश्यक कार्टनों की संख्या है चार सौ पचास लीटर। अब देखो पहले मैं इसको बदलता हूं लीटर में, पैंतालीस सौ एम एल है, तो अगर मैं बात करूं एम एल, देखो आप जानते हो एक लीटर बराबर एक हज़ार एम एल होते हैं। ठीक है, एक लीटर में एक हज़ार मिलीलीटर होते हैं। अगर मैं एक एम एल की बात करूं तो उसमें एक बटे एक हज़ार लीटर हो जाएंगे। ठीक है, अगर मैं पैंतालीस सौ जो कि यहाँ पे दे रखा है, अगर मैं पैंतालीस सौ एम एल की बात करूं तो उसमें कितने हो जाएंगे, पैंतालीस सौ बटे एक हज़ार एम एल, यानी कि दो जीरो से तो दो जीरो काट दोगे और ये जीरो जो है ये ऊपर यहाँ पे पॉइंट है, पॉइंट को इधर कर देगा, यानी कि फोर पॉइंट फाइव लीटर हो गया। इसके कहने का मतलब है यानी कि चार हज़ार एम एल यानी कि चार लीटर, पाँच सौ एम एल यानी कि पॉइंट फाइव लीटर यानी कि आधा लीटर, तो साढ़े चार लीटर हो गया। पैंतालीस सौ एम एल का मतलब साढ़े चार लीटर हो गया। अब एक कार्टन में कितना आता है, एक कार्टन में आता है साढ़े चार लीटर। लेकिन हमसे पूछा गया है चार सौ पचास, हमसे पूछा गया है चार सौ पचास। अब देखो या तो इसको आप गुणा सौ कर दो तो ये आपका बन जाएगा चार सौ पचास। अब इधर से गुणा सौ करोगे तो इधर भी गुणा सौ करनी पड़ेगी, तो इधर आपके आ जाएंगे कार्टनों की संख्या सौ। तो पहला तो तरीका ये हो गया, अगर आपको चार सौ पचास लीटर बनाना है तो आपको चाहिए सौ कार्टन। ठीक है, दूसरा तरीका क्या है, दूसरा तरीका ये है भाई चार पॉइंट फाइव लीटर आता है एक कार्टन में। अगर मैं एक लीटर की बात करूं तो एक लीटर आएगा एक बटे चार पॉइंट फाइव कार्टन में।
लेकिन मुझे बताना है कितने को, मुझे बताना है साढ़े चार सौ लीटर को। तो साढ़े चार सौ लीटर कितने में आएगा, one upon four point five गुणा साढ़े चार सौ कार्टनों में। पॉइंट हटाओगे यहाँ से, यहाँ पे जीरो घट बढ़ा दोगे, ठीक है। अब देखो पैंतालीस ही कम पैंतालीस, जीरो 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 जीरो, यानी कि ऐसे भी आपका आंसर सौ ही आएगा। तो समझ में आ गया होगा, आशा करते हैं। तो सैंतीस हो गया है। बाकी अगर आप लीटर वाला देखना चाहते हैं, हमने ये माप वाला चैप्टर किस तरीके से पढ़ाया है, तो आप हमारी वेबसाइट पर जाके देख सकते हैं, कोर्स ले सकते हैं। तो इसके बाद चलते हैं हमारा थर्टी नाइन जो क्वेश्चन है उस पर। थर्टी नाइन में क्या कहा गया है भाई, किसी आयताकार बक्से की लंबाई चौड़ाई ऊंचाई तीनों चीज़ें दी हुई हैं। अब इसके अंदर हमें क्या करना है, आठ हज़ार छः सौ चौंसठ सेंटीमीटर घनों को पैक करने के लिए ऐसे कितने बक्सों की आवश्यकता होगी। अच्छा, पहले हमें पता होना चाहिए भी एक बक्से में कितने आ सकते हैं, हमारे कितने घन आ सकते हैं। तो पहले मैं निकालूंगा एक बक्से में। अब एक बक्से की तो हमें लंबाई चौड़ाई ऊंचाई सब कुछ दे रखी है, तो एक बक्से का आयतन, आयतन का मतलब कितना स्थान घेर सकती है कोई चीज, यानी कि उसके अंदर कितनी चीजें आ सकती हैं, यही तो होता है हमारा आयतन जो होता है। तो एक बक्से का आयतन इन्होंने दे रखा है चार गुणा तीन गुणा दो, चार गुणा तीन गुणा दो, यानी कि चार तिया बारह दूनी चौबीस, चौबीस सेंटीमीटर घन। यानी कि अगर एक बक्से की माप ये है चार तीन और दो है, अगर किसी बक्से की माप चार तीन दो है, मान लिया ये कोई बक्सा है, ठीक है, ये इसकी चार है, ये इसकी तीन है, ये दो है। तो कहने का मतलब हुआ अगर मैं इसमें एक सेंटीमीटर के एक सेंटीमीटर घन के अगर मैं इसके अंदर घन रखता हूँ, यानी कि कौन से घन, जिसकी वो उस घन की बात चल रही है यहाँ पे, जिसकी लंबाई भी एक हो चौड़ाई भी एक हो, और इस तरीके के घन अगर मैं इसके अंदर रखूंगा तो ऐसे ऐसे चौबीस घन इसके अंदर आ जाएंगे। एक यहाँ पे आएगा, फिर एक उससे आगे आएगा, उससे आगे आएगा, इस तरीके से हमारे चौबीस घन आ जाएंगे। लेकिन हमें चौबीस का तो हमें बताना नहीं है, हमें बताना है कि आठ हज़ार छः सौ चौंसठ सेंटीमीटर घनों को पैक करने के लिए कितने ऐसे बक्सों की आवश्यकता होगी। तो पहले हम निकालेंगे एक एक सेमी घन के लिए। अगर मुझे एक ही घन रखना है तो मुझे कितना बक्सा चाहिए, मुझे बक्सा पूरा नहीं चाहिए, मुझे बक्से का एक बटे चौबीस पार्ट चाहिए, जो कि एक बटे चौबीस पार्ट चाहिए बक्से का, यानी कि एक बटे चौबीस बक्से की आवश्यकता होगी एक सेमी घन को रखने के लिए। लेकिन मुझे रखना है आठ हज़ार छः सौ चौंसठ सेमी घनों को, ये तो हमसे कहा गया है आठ हज़ार छः सौ चौंसठ सेमी घनों को रखना है, तो एक बटे चौबीस इसमें गुणा कर दोगे आठ हज़ार छः सौ चौंसठ से, तो इतने बक्से आ जाएंगे। अब इसको आप काट लो सीधे सीधे, चौ तो चौबीस तिया बहत्तर और चौबीस चौका करेंगे तो हमारा ज़्यादा हो जाएगा, चार चौक सोलह, चार छियानवे हो जाएगा। चौबीस तिया बहत्तर तो हमारा कितना बचेगा, हमारा बचेगा चौदह। बहत्तर और चौदह होते हैं ना, चार दो छः सॉरी। अब चौदह से ही हो जाएगा एक सौ छियालीस, एक सौ छियालीस हो जाएगा। तो चौबीस सत्ते हम करके देखते हैं, सात चौक अट्ठाईस का आठ और सात दूनी चौदह और सात चौक अट्ठाईस का आठ, सात दूनी चौदह और दो, सात भी ज़्यादा हो गया, छः से करके देखो, छः चौक चौबीस का चार हासिल लगे दो, छः दूनी बारह दो चौदह, चौदह यानी कि एक सौ चौवालीस बचेगा। अगर मैं करता हूँ छः से, छः बार कर दिया, एक सौ चौवालीस, दो बचे, फिर चौबीस ही कम चौबीस, यानी कि तीन सौ इकसठ बक्सों की आवश्यकता होगी अगर आपको आठ हज़ार छः सौ चौंसठ घन रखने हैं, इतने सेमी घन का अगर आपको स्पेस चाहिए तो। तो जो कि दिया हुआ है ऑप्शन नंबर बी में तीन सौ इकसठ दिया हुआ है हमारा। तो उनतालीसवां हो चुका है। अब चलते हैं अगले पे, अगला देखते हैं क्या है। इसके बाद कुछ हमारे क्वेश्चन पैडागोजी के आ जाते हैं। इसके बाद इसके बाद हाँ इसके बाद पचपन से कुछ हमारे क्वेश्चन दे रखे हैं जो मैथ सेक्शन के। तो पचपनवें पे चलते हैं, पचपनवा देख लो भाई। पचपन में क्या कह रहा है हमसे, पचपनवें में कहा गया है पाँच, दस और पैंतीस के सबसे छोटे सार्वगुणज यानी कि एच सी एफ और सबसे बड़े सार्वगुणनखंड यानी कि एल क्या कहते हैं, सबसे छोटे सार्वगुणज यानी कि एल सी एम हो गया लोएस्ट कॉमन मल्टीपल, और अगर सबसे बड़े सार्वगुणनखंड की बात करें तो एच सी एफ हो गया हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। इन दोनों का अंतर पूछा है तो पाँच, दस, पैंतीस, पहले इसका निकाल लोगे L C M, L C M निकाल लो, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, पाँच सत्ते पैंतीस। अब आपको दिखा रहा है दो और सात प्राइम नंबर है, यानी कि दो से एक ही बार कटेगा और सात से भी एक ही बार कटेगा। तो पाँच दूनी दस सत्ते सत्तर, तो आ गया आपका एल सी एम। एल सी एम क्या आ गया सत्तर। एल सी एम का मतलब समझ रहे हो ना, सबसे छोटा सार्वगुणन। अब पाँच, दस और पैंतीस का आपको क्या निकालना है, एच सी एफ यानी कि सबसे बड़ा सार्वगुणनखंड। तो पाँच को दस से दोगे, पाँच दूनी दस, कट गया पूरा, तो अभी तक तो पाँच ही है। अब पाँच से पैंतीस को दोगे तो पाँच सत्ते पैंतीस, तो ये आ गया आपका पाँच एच सी एफ। अब सत्तर और पाँच का आप जब अंतर करोगे तो आएगा पैंसठ, जो कि ऑप्शन नंबर में दे रखा है सी में। तो ये हो गया हमारा पचपनवा। छप्पनवा देख लो, संख्या एक सौ पाँच, क्या संख्या है एक सौ पाँच के गुणनखंडों की संख्या हमसे पूछी गई है। संख्या एक सौ पाँच के गुणनखंडों की संख्या, तो एक सौ पाँच लिख लोगे इसके गुणनखंडों की संख्या।
तो पाँच से ही जाएगा सबसे पहली बात, पाँच दूनी दस, पाँच एकम पाँच, इक्कीस आ गया, तो तीन सत्ते इक्कीस, सात एकम सात। अब देखो पाँच की पावर एक, तीन की पावर एक, सात की पावर एक। अगर हमें गुणनखंडों की संख्या निकालनी है तो सबकी पावर एक एक बढ़ाकर गुणा कर दो, तो एक की जगह दो कर दोगे, इस एक की जगह दो कर दोगे, इसकी जगह दो कर दो, दो दूनी चार दूनी आठ, यानी कि कुल मिलाकर इसके आठ गुणनखंड होंगे हमारे जो एक सौ पाँच है उसके, जो हमारा ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है। ठीक है, तो पचपन के बाद हमने छप्पनवा भी देख लिया है, आप देखते हैं अपना सत्तावनवा। यदि समय अब दो सत्रह पी एम है, दो सत्रह पी एम का मतलब क्या हो गया भाई, बारह दो चौदह सत्रह, तो अब से ठीक ग्यारह घंटे और उनसठ मिनट के बाद क्या समय होगा। अब देख लो भाई, इस टाइम हो रहा है दो बज के सत्रह पी एम, दो बज के सत्रह पी एम, जबकि एग्जैक्ट समय अभी वैसे दो सत्रह हो रहा है, एग्जैक्ट टाइम भी दो सत्रह ही हो रहा है अभी। दो, इसका मतलब पी एम है, सीधे बारह जोड़ दो, यानी कि चौदह सत्रह का टाइम हो रहा है अभी, इतने घंटे का टाइम हो रहा है। और हमसे पूछा है कि अब से ग्यारह घंटे और उनसठ मिनट बाद क्या टाइम होगा, ग्यारह घंटे उनसठ मिनट ऐड कर दो इसमें, बाद में पूछा है, तो नौ सात सोलह का छः हासिल लगा एक, पाँच और एक छः और एक सात हासिल का। अब देखो छिहत्तर मिनट तो कुछ होते नहीं है, अब इसे पहले मैं पूरा जोड़ लेता हूँ, चार और एक पाँच, चार और एक पाँच और एक और एक दो, पच्चीस हो गया। अभी रुको, अभी और आगे होगा ये छिहत्तर मिनट का तो मतलब कुछ होता नहीं, क्योंकि साठ मिनट मिल गए एक घंटा बना लेंगे, तो इसमें से अगर मैं साठ घटा दूं तो वो इधर पहुंच जाएगा, यानी कि अगर इसे मैं लिख सकता हूँ छब्बीस घंटे और सोलह मिनट, यानी कि जो छिहत्तर है इसको लिख लिया मैंने साठ प्लस सोलह। अब पच्चीस घंटे ये, साठ मिनट का मतलब एक घंटा ये, तो टोटल छब्बीस घंटे हो गए और सोलह मिनट ये हो गए। अब छब्बीस भी समय नहीं होता हमारे पास, क्योंकि हम चौबीस घंटे की घड़ी में चल रहे हैं, तो चौबीस इसमें से घटा देंगे, चौबीस इसमें से घटा दो, तो यहाँ पे बचेगा सोलह, छः में चार के दो, यानी कि दो बज के सोलह जो है हमारा टाइम हो रहा है। अब दो सोलह, पूरा दो सोलह आ रहा है, तो दो सोलह कब होता है, ए एम पे, पी एम पे तो हमारे हमेशा जो है वो बारह से ऊपर हमारी गाड़ी चलती है, तो दो सोलह ए एम समझ गए, जो कि दे रखा हमारा ऑप्शन नंबर सी में। तो दो सोलह ए एम का वक्त हो रहा है। टाइम भी हम आपको पढ़ा चुके हैं, हमारी जो वेबसाइट है उस पर कैसा आता है कैसे नहीं सब वहीं पर पता चलेगा। अट्ठावनवा क्या है भाई, साढ़े तीन समकोणों में डिग्रियों की संख्या। अब देखो साढ़े तीन समकोण क्या हो गया, तीन सही एक बटे दो, एक समकोण में सबको पता है नब्बे डिग्री होते हैं, साढ़े तीन यानी दो तीन छः और एक सात बटे दो में बताना है, तो सात बटे दो गुणा नब्बे हो जाएगा।
दो से ये जाएगा पैंतालीस बार। अब इसे गुणा कर दो, सात पंजे पैंतीस का पाँच हासिल लगे तीन, सात चौक अट्ठाईस और तीन इकतीस, यानी कि तीन सौ पंद्रह डिग्री आंसर है डी वाला। तो ये हो गया फिफ्टी एट। फिफ्टी नाइन देख लो भाई, फिफ्टी नाइन क्या है, फिफ्टी नाइन इस बार भी रिपीट हुआ था, अभी जो पेपर हुआ था इससे पिछला वाला हमारा दो हज़ार अट्ठारह में हुआ था उसका। तो ग्यारह इकाइयाँ यानी कि ग्यारह गुणा एक बराबर ग्यारह। उसके बाद कह रहा है ग्यारह दहाइयाँ, ग्यारह गुणा दस बराबर ग्यारह दहाई एक सौ दस, और ग्यारह सैकड़ा यानी ग्यारह गुणा सौ यानी कि ग्यारह सौ। अब जोड़ लो एक, एक और एक दो, एक और एक दो, यानी कि बारह सौ इक्कीस आपका इसका आंसर है, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है। तो उनसठ हो गया। और साठ और देख लो, पाँच सौ नौ और तीन हज़ार अट्ठाईस का योग है, तो पाँच सौ नौ आपसे लिखना आना चाहिए, पाँच सौ नौ पहली बात। दूसरा हमसे कहा गया है तीन हज़ार अट्ठाईस, तो तीन हज़ार अट्ठाईस इकाई ढाई सैकड़ा हज़ार, यानी कि तीन तो आ गया हज़ार पे और अट्ठाईस आ गया अपना वो, ये तो आते ही होगा इतना तो। अब दोनों को जोड़ लो, नौ आठ सत्रह का सात हासिल लगा एक, तो दो एक तीन हो जाएंगे पाँच, पैंतीस सैंतीस, जो कि आपको ऑप्शन नंबर में दिया हुआ है ए में। तो ये CTET जुलाई दो हज़ार तेरह था, जो कि अब समाप्त हो चुका है। तो आशा करते हैं आपके ये समझ में आया होगा। और भाई ढीले मत पड़ो, ये हालांकि प्रीवियस ईयर बहुत बड़ी ताकत होती है, क्योंकि ग्यारह प्रीवियस ईयर हुए हैं CTET के, और हमने ग्यारह के ग्यारह प्रीवियस ईयर आपको करवाने का संकल्प लिया है, जिसमें कि काफ़ी सारे हो चुके हैं। मैंने मेरे ख्याल से मैंने अभी तक ये सातवां सातवां आठवां है, दो तीन और बचे हैं मैथ के। तो आप इतना ही वैसे आपके लिए काफ़ी होगा कि अगर आप प्रीवियस ईयर अच्छे से समझ पा रहे हैं और सॉल्व कर पा रहे हैं तो इतना आपके लिए काफ़ी है। आपको मैथ और कहीं से पढ़ने की ज़रूरत है ही नहीं, ना कोई मैथ की किताब खरीदने की ज़रूरत है। और जो इसके अलावा जो हमारे टॉपिक है माप वाला और जो समय वाला है, तो उनको आप अच्छे से पढ़ लेना। और क्योंकि वो यूट्यूब पे अवेलेबल नहीं है, वो हमारी साइट पे अवेलेबल है, तो उनके लिए आपको कोर्स बाई करना पड़ेगा, कोर्स ख़रीदना पड़ेगा अगर बेसिक से चाहते हो। और अगर आपका इसमें समझ में आ रहा है तो कोई ज़रूरत नहीं है कोर्स ख़रीदने की, ठीक है। ख़रीदोगे तो तुम्हारा ही भला होगा, क्योंकि उसमें पैडागोजी बहुत अच्छे से हमारे जो सर हैं वो पढ़ाने वाले, पढ़ाते भी हैं, आप पढ़ते भी हो। तो बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। और समझ में कुछ अगर ना आया हो तो कमेंट कर दो, और शेयर करो यार अपने दोस्तों के साथ जो CTET की तैयारी कर रहे हैं, और मिलके तैयारी करते हैं। चलो, और बाकी आप जानते हो सब्सक्राइब तो करना ही है और लाइक कर देना। धन्यवाद।